हेलो नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। DSSSB TGT Hindi के अंतर्गत आज हम बातचीत करेंगे भाषा परीक्षण हिंदी यानी कि टेस्ट ऑफ लैंग्वेज हिंदी से संबंधित जो प्रश्न आते हैं आपके खंड ए में इससे सवाल पूछे जाते हैं और हो सकता है कि जो भी हम इसमें प्रैक्टिस करें वो आपके मेन सब्जेक्ट्स में भी इससे सवाल आ सकते हैं। तो इसलिए दोनों को ध्यान में रखते हुए हम कुछ व्याकरण के पोर्शंस को देखेंगे। बाकी आप हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी भाषा का इतिहास, काव्यशास्त्र, पाश्चात्य काव्यशास्त्र, हिंदी पत्रकारिता आदि से संबंधित जो भी मैटर्स आपके पाठ्यक्रम में लगे हुए हैं वो सब इस चैनल पे अपलोडेड हैं, उनको आप समय निकाल कर देख सकते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं जो पहला प्रश्न है, इसमें पूछा है कि बिजली आविष्कार किसने किया। तो इसमें परसर्ग यानी कारक से संबंधित सवाल पूछा गया है और जो सही इन चारों ऑप्शंस में कारक है उसको आपको रिक्त स्थान में भरना है। तो बिजली का आविष्कार किसने किया, ठीक है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 57 को हिंदी में कहते हैं, 57 को हिंदी में क्या कहते हैं? तो ये सही जवाब है 57। अगला प्रश्न है, मैंने गाने का, मैं, मैं गाने का करता हूँ। ऑप्शन दिया है प्रश्न, पढ़ाई, शाला, अभ्यास। तो गाने का क्या किया जाता है? अभ्यास किया जाता है। तो ये डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रादेशिक शब्द का शुद्ध रूप है। देख रहे हैं शुद्ध अशुद्ध से संबंधित प्रश्न आ गया। तो प्रश्न दिया प्रादेशिक का जो शुद्ध रूप क्या है? प्रादेशिक। ठीक है, जब किसी भी शब्द का विशेषण बनाया जाता है तो उसमें दीर्घ हो जाता है उसके शुरुआत में। जैसे समाज है तो सामाजिक हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, माता जी ने पत्र लिखा, यह वाक्य किस काल में है? तो काल से संबंधित प्रश्न आ गया। चार ऑप्शन दिया गया है। माता जी ने पत्र लिखा, सही जवाब है भूतकाल। अगला प्रश्न, रंक शब्द का अर्थ है। रंक शब्द का अर्थ मतलब पर्यायवाची पूछा है। तो जो चारों ऑप्शंस दिए गए हैं इन ऑप्शंस के आधार पे रंक मतलब होता है गरीब। अगला प्रश्न है, पेड़, पेड़ का समानार्थक शब्द है। समानार्थी शब्द भी पूछे जा रहे हैं परीक्षाओं में। तो पेड़ का समानार्थी शब्द क्या है? वृक्ष। आप देखेंगे किसी के दिमाग में आएगा, बोलेगा पौधा क्यों नहीं हो सकता है, पौधा छोटा होता है, डाली उसकी एक टहनी होती है, टहनी शाखा होती है, तो ये चीज़ है।
अगला प्रश्न है, पेड़ पत्ता गिरा, विकल्प आपको इसमें भरना है कि पेड़ से पत्ता गिरा, ठीक है। हो सकता है कि आगामी परीक्षाओं में पूछ दे कि पेड़ से पत्ता गिरा किस कारक में आता है, तो ये होगा अपादान कारक। टीजीटी में इस तरीके से सवाल पूछा गया है, यूपी टीजीटी में, तो ऐसे भी ध्यान में रखना है आपको। अगला प्रश्न है, अंधों में काना राजा, ये कहावत है, ठीक है, तो इसका अर्थ क्या होगा? ऑप्शंस जो दिया गया है इन ऑप्शंस में सही जवाब है मूर्खों में तनिक ज्ञान वाले को पंडित मानना। ये हमेशा कहावत बोली भी जाती है आसपास में। शिष्य शब्द का अन्य लिंग रूप क्या है? यहाँ पर जब अन्य लिंग बोला जा रहा है तो इसका मतलब है कि स्त्रीलिंग, तो शिष्य का अन्य लिंग क्या होगा? शिष्या। अगला प्रश्न है, कवि धन इंद्र, यह कविंद्र संधि है, कौन सी संधि इसमें है? कविंद्र में, यह है दीर्घ संधि। आप देख रहे हैं कि छोटी ई प्लस छोटी ई मिलके क्या हो गया? बड़ी ई हो गया यहाँ पर, तो कविंद्र हो गया। अगला प्रश्न है, आंख शब्द का अर्थ देने वाला सही शब्द है, तो जो शब्द लिखे गए हैं उसमें आंख का सही अर्थ देने वाला शब्द है नेत्र, ठीक। अगला प्रश्न है, राम काला कलूटा आदमी है, इसमें काला कलूटा शब्द क्या है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। तो काला कलूटा क्या है? विशेषण है। विशेषण से भी संबंधित प्रश्न आते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें अनुरूप विजातीय शब्द पहचानिए, मतलब जो अलग हो कौन सा शब्द विजातीय है। तो छात्र, शिक्षक, विद्यार्थी, शिष्य। तो आप देख रहे हैं कि छात्र, विद्यार्थी, शिष्य, ये सबका एक ही अर्थ है, जबकि इसमें जो शिक्षक है वो विजातीय है। अगला प्रश्न है, जो परिश्रम करेगा, भरना है इसमें, वही सफल होगा, ठीक, जो परिश्रम करेगा वही सफल होगा। अगला प्रश्न है, और का समानार्थक शब्द है, और का समानार्थक शब्द जो विकल्प दिया गया उसमें क्या है? या। कई बार लोग बोलते हैं, हालांकि या का मतलब होता है किसी एक चीज को चुनना होता है, और में क्या होता है कि संयुक्त रूप से, जैसे राम और मोहन वाराणसी जाएंगे तो मतलब दोनों जाएंगे, और यहाँ पूछा जा रहा है क्योंकि विकल्प के आधार पर सही आंसर या ही होगा, लेकिन अगर कहा जाए कि राम या मोहन वाराणसी जाएंगे तो उसमें से एक किसी को जाना पड़ेगा, ठीक है, तो थोड़ा सा डिफरेंट है यहाँ पर।
अगला प्रश्न है, प्रतिदिन होने वाले या छपने वाले पत्रिका को क्या कहते हैं? ये वाक्यांश के लिए एक शब्द के अंतर्गत आ रहा है। जो प्रतिदिन छपता है उसे दैनिक कहा जाता है। जैसे आप जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या अखबार पढ़ते हैं, दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर, दैनिक हिंदुस्तान, ठीक है, तो दैनिक। अगला प्रश्न है कि सस्ता शब्द का विलोम होता है। सस्ता शब्द का विलोम क्या होगा? महंगा। अगला प्रश्न है कि परीक्षा में खूब नकल किया, परीक्षा में खूब नकल किया, कारक से कुछ ज़्यादा ही सवाल पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है, तुम लोगों में बड़ी ताकत है, ठीक है, तुम लोगों में बड़ी ताकत है। ये इसलिए पूछा जा रहा है कि कई बार हम जो वाक्य बोलते हैं आ, सामने वाला उसको तो समझ जाता है, लेकिन कई बार ना त्रुटियां रहती हैं उसमें, ठीक है। कोई बोलेगा तुम लोगों पर बड़ी ताकत है, तुम लोगों से बड़ी ताकत है, तुम लोगों में बड़ी ताकत है, मतलब परिस्थिति के अनुसार वाक्यांश बनते हैं, ठीक है। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि भाषा के कितने भेद होते हैं? तो भाषा के कुल तीन भेद होते हैं, कथित भाषा, लिखित भाषा और सांकेतिक भाषा, ठीक है। तो इसमें तीन, इसका आंसर सही होगा। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? तो जो ऑप्शन दिया गया वो है देवनागरी। ये मेन सब्जेक्ट में भी आ सकता है सवाल आपका। अगला प्रश्न है, मीठा शब्द का भाववाचक संज्ञा रूप क्या है? मीठा का भाववाचक संज्ञा तो होगा मिठास। अगला प्रश्न है कि तीन से तीन बटे चार को हिंदी में क्या कहते हैं? तो इस तरीके से पूछा गया जो कि हम अपने जीवन में बहुत कम यूज करते हैं, खासतौर से जो शहरी पृष्ठभूमि के बच्चे हैं वो तो जानेंगे नहीं कि ये क्या लिखा गया है। पौना तीन, तीन पौन, पौने चार, सवा तीन। जैसे कोई टाइम पूछता है तो अक्सर हम बोलते हैं कि सवा दो बज रहा है, सवा तीन बज रहा है, वैसे इसको पूछा गया है। तो इसका जो सही जवाब है पौने चार। अगला प्रश्न है, सलील शब्द का सही अर्थ है। सलील माने होता है पानी, ठीक है, तो ये हो गया। अगला प्रश्न है, राम अवतार का सही संधि विच्छेद है। अलग अलग शब्द संधि किया गया है, इसमें सही संधि विच्छेद क्या है? राम प्लस अवतार, और ये है दीर्घ संधि।
अगला प्रश्न है, छात्र नेता कहा, क्या कहा? छात्र नेता ने कहा, यहाँ पर ने जो उपसर्ग परसर्ग है या कारक है उसको जोड़ना पड़ेगा, ये कर्ता कारक है, ठीक है। कारकों से संबंधित भी हमने एक वीडियो अपलोड किया है, जरूर उसको आप देखिए। अगला प्रश्न है, किनारे आपके साथी राह देखते होंगे, तो क्या होगा? किनारे पर आपके साथी राह देखते होंगे। अगला प्रश्न है, दोष मन का था शरीर का नहीं, यहाँ पर क्या होगा? का जुड़ेगा। अगला प्रश्न है, बाल जड़ बहुत गहरी नहीं होती, तो यहाँ पर की, बाल की जड़ बहुत गहरी नहीं होती, लेकिन जहाँ पर कोई व्याकरण का ध्यान नहीं देगा, बाल के अनुसार की का के की प्रयोग नहीं का प्रयोग नहीं करेगा तो वाक्य गलत हो जाएगा। कई बार आम व्यवहार में लोग बोलते हैं बाल का जड़ बहुत गहरी, बाल का जड़ बहुत गहरा नहीं है, मतलब समझ में नहीं आता कि कहाँ पर स्त्रीलिंग का प्रयोग होता है कहाँ पर पुल्लिंग का, तो उसको ही चेक करने की कोशिश की गई है यहाँ पर। व्याकरण जो होता है किसी भी भाषा का व्यवस्थित रूप होता है, तो उसी का टेस्ट हो रहा है इसमें। अगला प्रश्न है, बादशाह शब्द का अन्य लिंग है, मतलब स्त्रीलिंग क्या है? बादशाह का बेगम। अब कोई बोल जाएगा बादशाही, बादशाहीन, बादशाहिनी, तो ये गलत हो जाएगा। बादशाह का जो स्त्रीलिंग है वो है बेगम। अगला प्रश्न है, उस लड़की को बुलाओ, उस लड़की को बुलाओ, यहाँ पर को होगा। अगला प्रश्न है, अनेक शब्द का विलोम शब्द है, अनेक का विलोम क्या होगा? एक होगा, ठीक है। नायक शब्द का अन्य लिंग रूप क्या है? हो जाएगा नायिका। अगला शब्द है, व्यवस्था पद का अर्थ है, व्यवस्था मतलब इंतजाम करना। अगला प्रश्न है, भारत देश के ज़्यादा लोगों की मातृभाषा हिंदी है, ये तो। अगला प्रश्न है, गरीब का विरुद्ध पद है, मतलब विपरीत शब्द है अमीर। अगला प्रश्न है, श्रीमती इंदिरा गांधी हमारे देश के क्या थी? प्रधानमंत्री थी। तो एक जीएस भी हो गया, लेकिन रिक्त स्थान की पूर्ति करना यहाँ पर, तो प्रधानमंत्री थी। अगला शब्द है, पत्रिका पद का बहुवचन रूप है, पत्रिका का बहुवचन पत्रिकाएँ, ठीक है। अगला प्रश्न है, खुशबू पद का विपरीत अर्थ है, खुशबू का बदबू।
अगला प्रश्न है, धंधा इस शब्द का बहुवचन रूप है। धंधा का बहुवचन रूप धंधे। कारखाना इस पद का शुद्ध रूप है, तो कारखाना होता है, कारखाना नहीं होता है। अगला प्रश्न है, बालक शब्द का अन्य लिंग रूप है। बालिका। देखने में इजी सवाल लग रहे हैं, लेकिन इसी पैटर्न पे सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, विलोम, शुद्ध अशुद्ध, ये सब ध्यान में रखना होगा। अगला प्रश्न है, हाथ पर हाथ रखकर बैठना मुहावरे का अर्थ है मतलब खाली बैठना। अगला प्रश्न है, निगरानी पद का मतलब क्या है? निगरानी मतलब देख रेख करना। अगला प्रश्न है, लिखना शब्द का भाववाचक संज्ञा क्या है? देख रहे हैं संज्ञा से संबंधित भी शब्द प्रश्न आ रहे हैं बार बार, तो हो गया लिखावट। आत्मीयता इस शब्द का विशेषण रूप है। आत्मीयता किसका विशेषण रूप है? तो इसमें पूछा जा रहा है आत्मीयता का विशेषण रूप क्या है? आत्मीय। ठीक है, तो इस तरीके से हमने कुछ प्रश्नों को हल किया, जिसमें कि आपने देखा कि कारक से संबंधित सवाल रहे, संधि से संबंधित सवाल रहे, विलोम, पर्यायवाची, कहावत, ठीक है, लोकोक्तियों से संबंधित, शुद्ध अशुद्ध, इससे संबंधित प्रश्न रहे। तो व्याकरण से ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं। और बाकी नए सेट को हल करेंगे तो हो सकता है कुछ और ट्रेंड्स पता चले। तो कमेंट्स कर कर बताइए कि ये टॉपिक आपको कैसा लगा, ये लेक्चर कैसा लगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।